Hello everyone, welcome back to Bhumika Ki kitchen. तो आज मैं आपके लिए फास्ट में लिए जाने वाले एक बहुत ही हेल्दी से सूप की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए हम ये हेल्दी सा सूप बनाते हैं। तो इस सूप को बनाने के लिए सबसे पहले हमें साबूदाने की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर मैंने ये साबूदाना ले लिया है। तो आपके पास जो भी साबूदाना हो, मोटा या पतला वाला, वो ले लीजिए। और अभी इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो हम इतना पानी डालेंगे कि हमारा साबूदाना अच्छे से पानी में डिप हो जाए। और इसके बाद हम इसे ढककर दो घंटे के लिए सोख होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए दो घंटे हो गए हैं और हमारे साबूदाना भी एकदम अच्छे से फूल गए हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़े ज़्यादा साबूदाने सोक किए थे क्योंकि इसका मैं और भी कई चीज़ें बनाऊँगी। तो चलिए अभी हम सूप बनाते हैं। तो कढ़ाई पे मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया है और इसके बाद इसमें मैंने मूंगफली और काजू डाला है। अभी उसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये फ्राई हो गया है, इसे हमने निकाल लिया है। आप चाहे तो इसमें बादाम भी डाल सकते हो। इसके बाद हम उसी घी में मखाने डाल देंगे, उसे भी अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। अभी मखाने भी हम निकाल लेते हैं। इसके बाद इस कढ़ाई में बिल्कुल थोड़ा सा घी बचा था, आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा और घी डाल सकते हो, पर मैंने इसमें घी नहीं डाला है। और हम उसी घी में हाफ टेबल स्पून जीरा डालेंगे। जब हमारा जीरा अच्छे से पक जाएगा तो इसमें हम ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे और बारीक बारीक सा चॉप किया हुआ हरी मिर्च। इसको हम अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक बारीक सा चॉप करके डाल दिया है, उसको भी डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। तो अगर आप इसे व्रत के लिए बना रहे हैं तो इसमें आप सेंधा नमक डाल सकते हैं और अगर ऐसे ही बना रहे हैं तो फिर आप नॉर्मल नमक। तो ये देखिए दो मिनट में ही हमारे टमाटर अच्छे से पक गए हैं। और अब इसमें हम आलू ऐड कर देंगे। आलू को डालकर हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की आलू ली हुई है।
और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। इसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे ढककर लो फ्लेम पर आलू के गल जाने तक पकाएँगे। अगर आप चाहो तो आलू को मखाने और ड्राई फ्रूट्स की तरह फ्राई करके भी इसमें ऐड कर सकते हो, पर उस समय हमारा ये सूप थोड़ा सा ऑयली बनेगा। लगभग पाँच मिनट हो गए हैं हमारे आलू को पकते हुए और हमारी आलू अच्छे से पक गई है। तो इस तरह से हम देख लेंगे कि हमारी आलू अंदर तक अच्छे से पकी है कि नहीं। और इसके बाद हम इसमें सोक किया हुआ साबूदाना ऐड कर देंगे। तो इसमें हम बहुत ज़्यादा साबूदाना नहीं डालेंगे, बस एक कटोरी हम इसमें साबूदाना ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो पानी आप थोड़ा ज़्यादा ऐड करिएगा। इसके बाद हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर लगभग टेन मिनट के लिए पकाएँगे। तो ये देखिए टेन मिनट हो गए हैं और हमारा साबूदाना भी अच्छे से पक गया है। और ये ठंडा होने पे और थोड़ा सा थिक हो जाएगा। तो इसमें मैंने जीरे, भुने जीरे का पाउडर और काली मिर्च ऐड कर दिया है और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैंने लास्ट में बिल्कुल बारीक बारीक सा चॉप किया हुआ हरी धनिया ऐड कर दी है और ये हमारा सूप रेडी हो गया। तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और इसके ऊपर हम ये ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। हम पहले से ड्राई फ्रूट्स नहीं डालेंगे, जब हम इसे सर्व करेंगे तभी हम इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो ये हमारा हेल्दी सा साबूदाने का सूप रेडी हो गया। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये हेल्दी सा सूप आप ज़रूर बनाइएगा। Thank you.